नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। कक्षा दसवीं वार्षिक परीक्षा हिंदी विषय के लिए ये पेपर मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। इसमें आपको सभी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएंगे। ये आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए है, कक्षा दसवीं। यहाँ पर आपको सारे पूरे क्वेश्चनों के उत्तर मैं बताऊंगा और इसमें से आपको हंड्रेड परसेंट आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए आपका हिंदी विषय का ये महत्वपूर्ण पेपर, जिसमें आप लोगों को पूरे इम्पोर्टेंट और मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन हमने बताए हैं कक्षा दसवीं। ठीक है, चैनल को आप सभी स्टूडेंट सब्सक्राइब जरूर कर लेना और ऐप को भी आप डाउनलोड करना। ऐप की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। देखिए आपका पहला प्रश्न है, इसमें सही विकल्प चयन कर लिखिए में शिव धनुष टूटने पर कौन क्रोधित हो गए? तो शिव धनुष टूटने पर क्रोधित कौन हुए थे? तो परशुराम जी क्रोधित हुए थे। इसके बाद आपका अगला प्रश्न देखिएगा, रीतिकाल को कितनी काव्य धाराओं में विभाजित किया है? तो रीतिकाल को तीन काव्य धाराओं में विभाजित किया है, रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध और रीतिमुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप सभी, शोक किस रस का स्थायी भाव है? यहाँ पर स्थायी भाव बताना है, करुण रस का स्थायी भाव शोक हो जाएगा। भयानक रस का स्थायी भाव पूछे तो आपको भय बताना है, वीर का पूछे तो आपको उत्साह बताना है और श्रृंगार का पूछे तो आपको रति बताना है। करुण का आप शोक याद रखेंगे। इसके बाद में देखिएगा, भोलानाथ अपने पिता के साथ कौन सा खेल खेलते थे? तो इसमें आपको कुश्ती बताना है। भोलानाथ जो है अपने पिता के साथ कुश्ती करते थे। इसके बाद में देखिएगा, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं और आठ भेद के अलावा रचना के आधार पर तीन होते हैं, वाच्य के आधार पर तीन होते हैं। ये आपको याद रखना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी का चश्मा के लेखक है, तो ये स्वयं प्रकाश जी नेताजी का चश्मा नामक पाठ के लेखक हो जाएंगे। अब यहाँ पर आपके आ चुके हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर। देखेंगे, उत्साह कविता में संबोधित किया गया है बादलों को। चौपाई एक छंद है तो सममात्रिक छंद है, खाली स्थान में आपको सम बताना है। मन्नू भंडारी का जन्म मध्य प्रदेश के भानपुरा गांव में हुआ था।
भानपुरा आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद में देखिए, जिसके समान दूसरा न हो उसे उसे अद्वितीय कहा जाता है। गंतोक का अर्थ पहाड़ होता है। क्या होता है? पहाड़। और इसके बाद में देखेंगे आप सभी वाच्य के भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। अब देखेंगे सही जोड़ी मिलाइए। यह दंतुरित मुस्कान, तो यह दंतुरित मुस्कान में आप लोगों को क्या बताना है? नागार्जुन बताना है। और इसके बाद में देखिएगा काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म, तो वो अलंकार कहलाते हैं। रामचरितमानस, तो रामचरितमानस है आपका महाकाव्य। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, ये लोकोक्ति हो जाएगी। लखनवी अंदाज, तो ये नवाब साहब, और फेरी भेटुला, इसका अर्थ होता है फिर मिलेंगे। अब इस जोड़ी के बाद मैं आपको अगले प्रश्न में बता रहा हूँ, देखिए सत्य असत्य लिखिए। यहाँ पर पहला प्रश्न है, बाल गोविंद भगत की आयु पचास वर्ष थी, तो यहाँ आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट देखिएगा, सीता स्वयंवर में राम लक्ष्मण मुनि विश्वामित्र के साथ गए थे, इसमें आपको सत्य बताना है। रीढ़ नरकट एक प्रकार की घास से बनाई जाती है, तो ये आपको सत्य बताना है। दोहा छंद में सोलह मात्राएं होती है, तो ये असत्य बताएंगे। दोहा छंद में सोलह मात्राएं नहीं होती है, दोहा में कितनी होती है? चौबीस होती है। सज्जन में स्वर संधि है, तो ये भी आपका असत्य होगा, क्योंकि सज्जन में स्वर संधि नहीं है, व्यंजन संधि है। हिरोशिमा कविता अज्ञेय द्वारा लिखी गई, ये आपका सही होगा, बिल्कुल सत्य है। अब हम देखेंगे एक वाक्य में उत्तर दीजिए वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्न। यहाँ पर आपको पहला क्वेश्चन बताया है, दशानन में कौन सा समास है? तो दशानन में बहुव्रीहि समास आपका हो जाएगा, दस है आनंद जिसके। पंथा का अर्थ आपको मैंने कई बार बता दिया है, कमेंट करके जल्दी से आप बताएंगे। गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किसने किया था? तो इसमें आपको न्यूटन बताना है। दसवां रस कौन सा है? तो दसवां रस है वात्सल्य रस, ठीक है। वात्सल्य के बाद में देखिए तारकेश्वर को पिताजी प्यार से क्या कहकर पुकारते थे? तो भोलानाथ कहकर पुकारते थे, तारकेश्वर को भोलानाथ कहते थे। और मैं क्यों लिखता हूँ किसकी रचना है? मैं क्यों लिखता हूँ ये अज्ञेय की रचना बताएंगे आप इसमें।
अज्ञेय का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। बाकी आप लोगों के लिए ये और भी क्वेश्चन दिए गए हैं। इन सभी क्वेश्चनों के उत्तर हमारे ऐप पर आपको मिल जाएंगे और ये इसका पीडीएफ भी आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। तो आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों को हमने एप्लीकेशन पर सारी चीज़ें उपलब्ध करा रखी है। और ये आपके निबंध देख सकते हो, रूप रूपरेखा सहित निबंध, अनुशासन का महत्व, स्वच्छ भारत, मेरे सपनों का भारत, जल ही जीवन है और इंटरनेट का प्रभाव। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।